हलो फ्रेंट्स मेरा वो लो आप देख रहे हैं हेल्फ बूर चलने दूस्तों आज मैं आपको सिर्फ के बेशीटर्स की मदब से मोटर को एलेडी को और जो हमारा बज़र होता है उससे मैं आपको चला करते दिखाने वाड़ों चलिए वीडियो देखते हैं फ्रेंट्स सबसे पहला है मैं बज़र ले लेना है फ्रेंट्स यह फांच बोट से लेके 12 बोट तक चलने वाला यह बज़र है तो आप इसका भी यूज कर सकते हैं आपको बताने के लिए मैं बज़र यूज कर रहा हूं और मैं यहाँ पर एक LED ले ले रहा हूं इसमें रेज को लगाना होगा तभी यह 12 बोट की बेटरी से भी आसानी से चलेगा वरना यह फ्यूज हो जागा फ्रेंट्स यहां पर मैं यहां पर एक 12 बोट का LED ले ले रहा हूं फ्रेंट्स यहां पर आप देख सकते हैं इसमें यह लिखा हूँ अभी 12 वल्ट डिसी फ्रेंट्स आप अगर वीडियो चाहले वीडियो को लाइक कर देगा चेनल को सब्सक्राइब पर घंटे बोल का भी दबा देआगा फ्रेंट्स यहां पर मैं 12 बोल का मोटर ले रहा हूं क्योंकि मैं आपको इसे भी टेस्ट करके दिखाऊंगा फ्रेंट्स यह मोटर जो है जो मैं इसके यह हमारा 47 UF 160 वोल्ट का हमारा यह है, यहाँ पर आप देख सकते हो, यह दुसरा कैपसीटर है, यह हमारा 160 वोल्ट 100 UF का कैपसीटर है, और यह जो दुसरा यह कैपसीटर है, यहाँ पर देख सकते हो, 35 वोल्ट 220 UF का है, यह हमारा 35 वोल्ट 100,000 का है, यहाँ पर देख सकते ह यह सोलाव वोल्ट 1000 UF का है यहाँ पर आप देख सकते हो यह भी तो फ्रेंट्स आप कुछ इस तरीके से आपको कैपसीटर अगर आपके पास जो भी कैपसीटर होगा तो आप सिंपली उसका यूज करके इसे आप अपने काम में ला सकते हो तो मैं सिंपली अभी यह कैपसीट जो होता है वह चार्ज होता है जैसी कि हमारी बैटरी हो दी 12 बोल्ट की बैटरी जो हमारे UPS में लगी हुए रती है फ्रेंट्स वह भी उसमें भी कैपसीटर लगा हुआ रहता है जिससे आपको वोल्टेज 15 बोल्ट तक आउटपूट मिलता है तो सबसे पहले मैं आपको म मोटर में ट्राइक करके दिखाऊंगा कि मोटर को किस तरह से हम करेंगे जो इसकी स्पीड जो है वो हाई हो जाएगी तो आपको वीडियो पुरा एंट तक देखना होगा फ्रेंट्स तभी आपको यह समझ में आएगा फ्रेंट्स आप इसे खुद ट्राइक कीजिएगा त आपको भी इसे बनाने तो आप आया के बटन पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हो यह आप हमारे चैनल में भी जा करके डारेट वीडियो देख सकते हो फ्रेंट्स तो यहाँ पर मैं सबसे पहले मल्टी मेटर से आपको यह बेटरी इसकी बोल्टेज चेक करके दिखा जात तो आप 12 बोट की बेंटरी भी घर पर बना सकते हैं असानी से है और इसका जो चार्जर है वह भी काफी इजी ट्रिक है फ्रेंट्स तो आप इसे जरूर बनाईएगा इससे आपकी काफी हैल्फ हो जाईए और यह काफी सस्ता भी है आप इसे असानी से बना लोगे तो जो फ्रेंट्स यह जो क्यापे सीटर है इसमें हमें सबसे पहले मैं वायर को कर लेता हूं क्यूंकि यहां पर आप देख सकते हो मोटर जो ह होगी सबसे पहले मैं आपको क्यापे सीटर का जो वेल्यू है में रह्ते हैं मैं मैं आपको इससे मौल्टी मीटर से चेक करके दिखाता हूं तो तो यह देखिए फ्रेंट्स जैसे में यहां पर के पर सीटर को मल्टीमीटर से अटेश करता हूँ यहां पर आप देख सकते हो वैसे मैं यहीं करूंगा तो मैं सबसे पहले आपको यहां भी आपको मोंटर को चेक करके ने वाला हूँ पूरी अच्छी तरह से जिससे आपको भी पता चल जाएगा कि यहीं कि कि इस की स्पीड वो कितनी अच्छी तरह से दे रही है आप इसे खुल ट्रा एक और तो आसानी से बना लोगे इस के पर सीटर से काफी काम आसानी से हो जाता है कि यहां पर मोटर में टेप लगा दिए जिसकी में आसा आपको यह पता चले लगा इसकी जो इस्पीड है वो हाई है यह या लो है मैं और इसका में आपको सबसे पर एकारच काफे वह चेक करना सबसकुझा करनी ओं ävenर देख सकते term यहां पर देख सकते हैं कि अप्रlaws नहीं है किया है तो friends मैंने आपको इसे test करके दिखा दिया है अब मैं आपको इस LED को चेक करके दिखाता हूँ friends आप इस LED को भी आपर देख सकते हो friends जब मैं इसे direct यहां पर जब इसे लगा देता हूँ कुछ इस तरीके से तो यह LED जो जल यह स्टार्ट हो गई है लगिन जब हम जैसे इसे बंद कर देते हैं तो यह तुरंद लो हो जाती है तो जब हम इस इसमें अटेज करते हैं तो देखेगा कि यह किस तरीके से जलेगा तो फ्रेंट्स हमने अपके सीटर के पोजिटिव और नेगेटिव डैरेट इसके साथ करेंट कर दिया आप मैं आपको इसे जला करके दिखाता हूँ यह देखेए जो इसकी लाइट है वह जलने लगी है जैसे मैं इसे बंद करता हूँ यहाँ पर आप देख से तो यह स्लो है यहाँ पर बजर आप यहां पर देख से तो आपको इसकी साँ causes की साट करनेट करती है जैसे हम इसे बंद करती हैश्क बैद दीरे-दीर है करते कर देखंथ और यहां पर今日 मैं यहाँ बद से़िके Ganze ॐंश्टरन करता हूं यह रहेए microscopy सांज तरports अ क्योंप से ज스रत हो आप इसे साइकल में लगा सकते हो या आप डॉर में बनाते हो तब ये अच्छी तरह से वर्क करेगा आप मैं आपको एक आदी को चेक करके दिखाता हूं को फ्रेंट्स यहां पर मैंने जो रेक्स्ट्रेंज मेंने लिय थहां और रेक्टिय रादय ब 내े कर दिया तो सबसे पहले में आपको इसे च्छा और करके दिखाता हूं का और ऐसे बनाओ गए तो यह आपको देखों ये जू यह लुटी है यह स्टर्ट हो गई है तब मैं आपको इसे सीटर से चला करें करें दिखातां प्रह। जब आप डेडि-बोनि की लीटी कम से कम यह 30 से 35 सकेट तक यह अथाने से जलती रहेगी तो यह आप इसके पर सेटर की मदब से किसी भी लाइट स्पीकर किसी को भी आप वोल्टेज बढ़ा सकते हो यह ऐसे अपने कंट्रोल से चिला सकते हो फ्रेंड्स तो इसके पर सेटर को आप अपने यूज कीजिएगा कि अच्छी तरसी है वर्क करता है इस के पर सेटर का बहुत सारा काम है अगर आपको इसके आगे भी वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो अगर वीडियो चाहिए वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब करें गंटे नोंको दबा द अगर में मुझे करें पर दो अपक लिए जाहिए